इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी एंड्रॉयड स्मार्ट टीवी, कोई सी भी कंपनी की एंड्रॉयड स्मार्ट टीवी में कीबोर्ड की सेटिंग्स कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप यहाँ पर अपने रिमोट से टीवी की सेटिंग्स में आ जाना है और इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है और आप देख पाएंगे डिवाइस प्रेफरेंसेस, इसे क्लिक करके इसे ओपन कर लें और यहाँ पर आप देख पाएंगे कीबोर्ड, तो इसे क्लिक कर लें। तो अभी आपके उसमें Current keyboard है Gboard का। तो अगर आप कोई न्यू कीबोर्ड लगाना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से डाउनलोड करके यहाँ पर न्यू कीबोर्ड सेट कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर कीबोर्ड की सेटिंग्स होती है जो गूगल का Gboard है। तो यहाँ पर देखिए, अगर आपको चाहिए कि आप कोई दूसरी लैंग्वेज लगाएं, यानी आपको कोई दूसरा कीबोर्ड चाहिए, तो यहाँ पे लैंग्वेज के ऑप्शन में आएँ और आपको इसे सिस्टम लैंग्वेज को हटा के नीचे आना है। मान लीजिए आपको हिंदी चाहिए तो यहाँ से आप हिंदी लैंग्वेज को ऑन कर सकते हैं यहाँ से। इसके बाद आपका कीबोर्ड हिंदी हो जाएगा। और इसके बाद आपको मैनेज कीबोर्ड्स की सेटिंग्स मिलती है। तो यहाँ पर देखिए, तो जो भी आपकी टीवी है उसकी एक ऐप होती है, उससे भी आप यहाँ पर टीवी को कंट्रोल कर सकते हैं अगर आपका कभी रिमोट ख़राब हो जाता है तो। तो यहाँ पर उसे भी आप अलाउ कर सकते हैं। इस तरीके से आप कोई भी virtual Keybaord को भी यूज़ कर सकते हैं। अपने फ़ोन से भी अपने टीवी को आप यूज़ कर सकते हैं कभी रिमोट ख़राब हो जाए तो। तो यही होती है ये Keyboard Settings.